Pakistan में बड़ा खेला हो गया है। Nawaz Sharif को Bilawal ने ऐसा फंसा दिया है कि Nawaz Sharif घनचक्कर बन गए हैं। जी हां, दरअसल ppp यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो Bilawal की पार्टी है, उसने यह ऐलान कर दिया है कि वो सरकार बनाने नहीं जा रही है और न ही वो सरकार का हिस्सा होगी। हां, ये जरूर उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान की आवाम को वो इस तरह से मझधार में नहीं छोड़ सकते। ऐसे में उनकी पार्टी ने फैसला किया है कि वो Nawaz Sharif की पार्टी को बाहर से समर्थन देंगे और वो कैबिनेट में हिस्सा नहीं लेंगे।
इस इलेक्शन में हिस्सा लिया और अब पाकिस्तान के अवाम मज़ीद केओस नहीं चाहते, पाकिस्तान के अवाम मज़ीद पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं चाहते हैं। वो अपने सियासतदानों की तरफ देख रहे हैं कि वो इस बहरान से हम पाकिस्तान के अवाम को निकालें। मेरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग में जो मेरे पार्टी के लोग हैं, इन्होंने काफ़ी एतराज़ात और इश्यूज़ उठाए जहाँ तक हमारा मुस्लिम लीग नून के दोस्तों के हवाले से कि 18 महीने के लिए हम इनके साथ हुकूमत में रहें और वो जो मेरे पार्टी के ख़ास तौर पे पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले, पख्तूनख्वा, दूसरे सूबे से, सारे सूबों से ताल्लुक़ रखने वाले जो मेरे पार्टी के लोगों ने शिकायत की है कि जिस तरीके से उनका काम नहीं हुए, उनके मसाइल हल नहीं हुए, ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग ज़रूरी है कि हमारा जो कमेटी बनने जा रहा है मुस्लिम लीग नून से दूसरी सियासी जमातों से बात करने के लिए, कि उस कॉन्वर्सेशन में हम जहाँ हम हुकूमत साजी की भी बात करें कि हम इंश्योर करें कि हम अपने जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एतराज़ात हैं वो दूर किया जाए। जहाँ तक इस इलेक्शन के सवाल है, as far as these elections are concerned, unfortunately माजी की तरह और हर इलेक्शन में जैसे हमने देखा 2018 पे 2013 एटसेट्रा, इस इलेक्शन में भी शिकायत एतराज़ात उठाए गए और मेरा पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में जो लोग मौजूद हैं, इन्होंने अपने तरफ से भी एतराज़ात हमसे शेयर किए। जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात है, जहाँ तक धांधली के इल्ज़ामात हैं, जहाँ तक इरेगुलरिटीज़ का सवाल है, तो उस पर एक तो ये फैसला किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CEC will collect all such Complaints as far as this election was concerned. और हमारा इन इख्तलाफात के बावजूद, इन एतराज़ात के बावजूद, इस एहतजाज, sort of एहतजाजन इन इलेक्शंस की जो रिजल्ट्स हैं उनको कबूल करेंगे in the larger interest of the country, in the larger interest of political stability। मगर साथ साथ हम ज़रूर ये चाहेंगे कि हम सब मिल बैठ के, तमाम सियासी जमातों मिल बैठ के इन कमियों को हम इस दफ़ा पूरा करें ताकि आने वाले जब भी इलेक्शंस हो, उन इलेक्शंस में कोई उंगली ना उठा सके।
इमरान खान पहले ही साफ कर चुके हैं कि वो ना तो नवाज से बात करेंगे, ना वो Bilawal से बात करेंगे, ना वो MQM Pakistan से बात करेंगे। ऐसे में पाकिस्तानी चुनाव के नतीजे तो सामने आ गए हैं, लेकिन परेशानी खत्म होने का नाम नहीं ले रही। आने वाले कुछ दिन पाकिस्तान की सियासत में और भी ज्यादा दिलचस्प होने वाले हैं, लेकिन जिस तरह का दाव Bilawal ने फेंका है उसे ऐसा लगता है कि आने वाले कुछ महीनों में नवाज की सियासत को Bilawal निपटाने के मूड में आ गए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.